हेलो प्यारे बच्चों, Dear Parents, आप लोग प्लीज़ स्क्रीन को टर्न कर दीजिए क्योंकि ये बच्चों का स्ट्रिक्टली नो screen time है। बच्चे सिर्फ स्टोरी को सुनेंगे और एंजॉय करेंगे। तो बच्चों, हम फिर से आ गए हैं एक फार्म में और फार्म एनिमल्स के ऊपर हम आज एक स्टोरी सुनने वाले हैं। आज की स्टोरी का नाम है The Complaining Sheep. कंप्लेंट्स करते हैं ना हम भी, छोटी छोटी बातों की शिकायतें करनी शुरू कर देते हैं। तो शीप का भी कुछ ऐसे ही काम था। देखते हैं शीप ने क्या कंप्लेन करी, किसको कंप्लेन करी। Once upon a time there was a farm. एक बार की बात है, एक फार्म था। There were many sheep in the farm. वहाँ पर बहुत सारी शीप थी, शीप्स नहीं थी। क्या आपको पता है, वन होती है तब भी वो शीप होती है, मैनी होती है तब भी वो शीप ही होती है। उसमें हम एस नहीं ऐड करते हैं। तो one sheep is also sheep and many sheep is also sheep. तो उस फार्म में बहुत सारी शीप थी। The farmer had kept a strong dog to watch them. अब जब फार्म के अंदर शीप हैं तो बहुत सारे एनिमल्स उनको खाने के लिए, अटैक करने के लिए आ सकते हैं। इसीलिए फार्मर ने क्या किया हुआ था कि वहाँ पर एक डॉग रखा हुआ था उन सभी शीप की सेफ्टी के लिए। When the flock used to graze in the pasture, the dog guarded them fiercely. Dog बहुत स्ट्रांग था और जब भी वो शीप घास खाने के लिए जाती थी तो वो डॉग उनकी रखवाली करता था। The farmer was quite fond of the dog. Dog को बहुत पसंद करता था वो farmer. He treated him with utmost care और उसका बहुत ख्याल भी रखता था। Now the sheep did not like this at all. अब शीप जब ये देखती थी तो उन्हें बहुत बुरा लगता था कि वो डॉग की इतनी केयर करता है। One day they went to the farmer and complained. अब ये सब देखकर वो बहुत परेशान हो गई और वो गई फार्मर के पास और उसे कंप्लेन करने लगी। क्या बोली? Master, you are not fair to us. You do not treat us equally. वो कहने लगी, मास्टर, आप हमारे साथ फेयर नहीं हो, आप हम सभी को इक्वली ट्रीट नहीं करते हो। The farmer was puzzled. Farmer उन्हें पजलिंग पजल फेस के साथ देख रहा था। उसने सोचा मैंने ऐसा क्या कर दिया। The sheep continued, we give you milk and wool but get nothing in return. We feed on grass that we have to find ourselves. But this dog, this dog gives you nothing, yet you feed him so affectionately. Sheep ने आगे बढ़ते हुए कहा कि हम आपको मिल्क और वूल देते हैं, लेकिन आप हमें रिटर्न में कुछ नहीं देते हो।
हम घास खाती हैं, वो भी हमें खुद ही ढूंढना पड़ता है। लेकिन ये डॉग ये डॉग कुछ नहीं करता, फिर भी आप इसे इतने प्यार से रखते हो, इसे इतने प्यार से अच्छा अच्छा खाना खिलाते हो। The dog retorted, woof woof. Dog को गुस्सा आ गया और डॉग ने जोर से बोला, If I am not there to guard you, none of you will be able to graze. Dog ने गुस्से में बोला, अगर मैं यहाँ पर नहीं रहूँगा तुम्हारी रखवाली करने, तुम यहाँ पर आसानी से घास नहीं खा पाओगी। कोई भी बड़ा जानवर आएगा और तुम पर अटैक करके तुम्हें ही खा जाएगा। The sheep realised कि हाँ, हमारी केयर तो ये डॉग ही करता है, अगर इस डॉग को अच्छा खाना नहीं खिलाया जाएगा तो हम भी नहीं बचेंगी। और बस उसके बाद से शीप ने कंप्लेंट्स करनी स्टॉप कर दी। तो इस स्टोरी से हमें ये सीखने को मिला है कि हमें बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स नहीं करनी चाहिए और हमारे पास जो भी है हमें उसमें खुश रहना चाहिए। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल मैं क्या करती थी ना, मैं जब भी खेलने जाती थी अपनी फ्रेंड्स के घर पे, छोटी छोटी सी बातों पे मैं शिकायतें करनी शुरू कर देती थी कि आंटी इसने ऐसे कर दिया, आंटी इसने मुझे मार दिया, आंटी ये मुझे टॉयज़ नहीं दे रही है। तो मुझे आंटी ने समझाया कि इतनी कंप्लेंट्स आपको नहीं करनी चाहिए। आप अगर अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रहे हो तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ ही अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करो। और दूसरी बात, मैं क्या करती थी ना, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ जब खेलती थी और मैं वहाँ पर new new dolls and new new sets and new new toys देख कर आती थी अपने घर पे, तो मैं अपनी मॉम से कंप्लेन करने लग जाती थी। मैं अपनी मॉम से कहती थी, मॉम आप तो मुझे कोई भी अच्छे टॉयज़ नहीं दिलाती हो, मैंने तो अपनी फ्रेंड के घर पे बहुत सारे अच्छे अच्छे टॉयज़ देखे थे, आप मुझे कुछ भी नहीं दिलाती हो। डू you know मेरी मॉम ने क्या बोला? माय मॉम सेड, ओके हम आपको कोई टॉयज़ नहीं दिलाते ना, ठीक है, आगे से और भी टॉयज़ हम आपको नहीं दिलाएंगे, क्योंकि आपके पास आपके रूम में इतने सारे टॉयज़ हैं, फिर भी आप मुझसे कंप्लेन कर रही हो कि आप मुझे टॉयज़ नहीं दिलाती हो। ओके, अब आप वही पुराने टॉयज़ के साथ खेलो, अब हम आपको न्यू टॉयज़ नहीं दिलाएंगे। उसके बाद मुझे समझ में आया that I should not complain all the time. मेरे पास इतने सारे टॉयज़ हैं और मेरे मॉम डैड मेरे बिना बोले मुझे न्यू न्यू टॉयज़ दे देते हैं, तो फिर तो मुझे शिकायतें नहीं करनी चाहिए। और तब से मैंने खुश रहना शुरू कर दिया अपने टॉयज़ में। You also have to do the same. And जब तक मैं न्यू स्टोरी लेकर आती हूँ, what you have to do? Yes, limited screen time. तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट स्टोरी के साथ। बाय।